हेलो फ्रेंड, जय माता दी। कैसे आप सभी लोग? उम्मीद है मस्त होंगे, चकाचक होंगे और खुश होंगे। दोस्तों ये वीडियो आपके लिए है। आपकी जो एग्जाम चल रही है जेल प्रहरी vanrakshak, उसमें एक नंबर पक्का है। अगर आपने ये वीडियो देख लिया मात्र 10 मिनट में एक नंबर पक्का, तो क्या है इसमें घाटे का सौदा। तो देखिए ये पढ़ो फिर किसी भी एग्जाम से लड़ो मध्य प्रदेश की। तो मध्य प्रदेश के बुलेटिन में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, आपका एक नंबर पक्का होगा। मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा सबसे छोटा प्रश्न पूछा जा रहा है, यहां से एक प्रश्न आपके एग्जाम में जरूर आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? अगर आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाए तो जवाब दीजिएगा कहाँ होती है? पचमढ़ी में होती है। ठीक है, सर्वाधिक जगह अगर जगह पूछा जाए तो पचमढ़ी है, और जिला पूछा जाए, जिला पूछा जाए तो बालाघाट, जिला पूछा जाए तो बालाघाट वो जगह है जहां पे सर्वाधिक बारिश होती है। और अगर ऐसा पूछा जाए पूर्वी, पूर्वी भाग, पूर्वी और दक्षिणी भाग, या अपन ऐसा कह सकते हैं दक्षिणी पूर्वी भाग, दक्षिणी पूर्वी भाग में बारिश ज्यादा होती है, दक्षिणी पूर्वी भाग में बारिश ज्यादा होती है। बालाघाट ऑप्शन में ना हो तो मंडला लगाइएगा। ठीक है, तो जगह कौन सी है? पचमढ़ी है जहां पे सबसे ज्यादा बारिश होती है। अगर आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाए मध्य प्रदेश में सबसे कम बारिश कहां होती है, तो भिंड, भिंड वो जिला है जहां पे सबसे कम बारिश होती है। और तहसील पूछा जाए कि तहसील कौन सी है, तो गोहद, गोहद तहसील जो है, गोहद तहसील जो है भिंड की, वहां पे सबसे कम बारिश होती है। ठीक है, सबसे कम बारिश होती है। चलिए मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान पूछा जाए तो कान्हा किलसी राष्ट्रीय उद्यान है, और मध्य प्रदेश का यह पहला राष्ट्रीय उद्यान भी है, पहला राष्ट्रीय उद्यान है, सबसे बड़ा है, मंडला डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। और अगर क्वेश्चन पूछा जाए ये पहला ही टाइगर रिजर्व, टाइगर रिजर्व इसी को घोषित किया था, इसी ने अपना शुभांकर, शुभांकर घोषित किया भाई। ठीक है, भूर सिंह द बारासिंगा, भूर सिंह द बारासिंगा नाम का इसने शुभांकर घोषित किया, जिसके डिजाइनर है रोहन चक्रवर्ती। रोहन चक्रवर्ती के द्वारा डिजाइन किया गया है आपका लोगो, किसका? कान्हा किसली का। ठीक है, ये मध्य प्रदेश के बालाघाट और मंडला में पड़ता है और ये मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है फॉसिल राष्ट्रीय उद्यान, जो कहां पर है? डिंडोरी में। ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान क्या है? फॉसिल। मध्य प्रदेश पूरे भारत में सबसे ज्यादा राष्ट्रीय उद्यान कवर करता है, 12 राष्ट्रीय उद्यान है हमारे मध्य प्रदेश में। ठीक है, 12 राष्ट्रीय उद्यान है, याद रखिएगा। अब मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है, अगर एक क्वेश्चन पूछा जाए तो ताजुल मस्जिद भोपाल में। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ताजुल मस्जिद जो है भोपाल में है, वो हमारे मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मस्जिद है। चलिए आगे बढ़ेंगे, ये वो प्रश्न है जो आपकी एग्जाम में आएंगे, तो उन्हें ध्यान रखिएगा आप लोग। मध्य प्रदेश की सबसे छोटी मस्जिद कौन सी है? सिर्फ ढाई सीढ़ी है, वो भी भोपाल में, ढाई सीढ़ी मस्जिद। ठीक है, सबसे बड़ी मस्जिद भोपाल में है और सबसे छोटी मस्जिद भी कहां पर है? भोपाल में। तो ध्यान रखिएगा, प्रदेश की सबसे छोटी मस्जिद का नाम क्या है? ढाई सीढ़ी मस्जिद, और जो कहां पर है? भोपाल में। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन, सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कौन सा है? इटारसी जंक्शन। ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जंक्शन कौन सा है? इटारसी जंक्शन। इसके बाद मध्य प्रदेश को पिंक रेलवे स्टेशन किसे मिला है? मदन महल रेलवे स्टेशन जबलपुर। दोस्तों जबलपुर में मदन महल जो रेलवे स्टेशन है उसे पिंक रेलवे स्टेशन कहा गया है। एकमात्र ऐसा रेलवे स्टेशन है जहां पर सभी कर्मचारी महिलाएं होंगी, सभी, ठीक है, टिकट महिलाएं देंगी, सफाई कर्मी से लेकर सभी जो अधिकारी होंगे वो क्या होंगी? महिलाएं होंगी। इसे पिंक रेलवे स्टेशन कहा गया है। इसका नाम है मदन महल रेलवे स्टेशन। प्रथम निजी रेलवे स्टेशन रानी कमलापति हबीबगंज। अब हबीबगंज आपको पता है रानी कमलापति रेलवे स्टेशन जो है वो एक प्राइवेट निजी रेलवे स्टेशन हो गया है जो बंसल ग्रुप ने इसको डिजाइन किया है, ठीक है। तो रानी कमलापति रेलवे स्टेशन कहां पर है? हबीबगंज भोपाल में है, याद रखिएगा। सबसे मोटी कोयले की परत है सिंगरौली में। मध्य प्रदेश में सबसे जो मोटी कोयले की परत है वो कौन कहां पर है? सिंगरौली में। और सिंगरौली को ऊर्जा राजधानी कहते हैं, सिंगरौली को ऊर्जा राजधानी कहते हैं, ये भी याद रखिएगा। और सिंगरौली जो हमारा सबसे पूर्वी जिला है और जहां से साढ़े बयासी डिग्री हमारी जो देशांतर समय रेखा है वो गुजरती है, ठीक है, और ऊर्जा राजधानी कहते हैं सिंगरौली को। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग। इसके बाद हम बात करेंगे क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? छिंदवाड़ा। तो ध्यान रखिएगा छिंदवाड़ा जो है क्षेत्रफल एरिया वाइज मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। सबसे छोटा जिले की बात करें वो है निवाड़ी वर्तमान में, ठीक है, वर्तमान में निवाड़ी सबसे छोटा जिला है और सब आ, जो है हमारे बावनवा जिला तो जो था वो निवाड़ी था, ठीक है। क्षेत्रफल में सबसे बड़ा संभाग पूछा जाए तो जबलपुर है। जबलपुर संभाग जो है वो सबसे बड़ा संभाग है जबलपुर, ठीक है। इसका सबसे छोटा संभाग है शहडोल। तो सबसे बड़ा जिला जो है वो छिंदवाड़ा है, सबसे छोटा जिला क्या है? निमाड़ी। अगर संभाग की बात करें सबसे बड़ा संभाग जबलपुर है और सबसे छोटा संभाग कौन सा है? शहडोल। सर्वाधिक जनसंख्या की वृद्धि करने वाला जिला है इंदौर, और इंदौर जिला जो है सबसे ज्यादा जनसंख्या भी यहाँ पर है और वृद्धि करने वाला भी जिला इंदौर ही है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक गांजा उत्पादन जिला कौन सा है? खंडवा। और खंडवा को गंजेड़ियों का शहर भी कहा जाता है, ठीक है, खंडवा, ध्यान रखिएगा। प्रदेश का वास्तविक अफीम उत्पादन जिला कौन सा है? मंदसौर। मंदसौर में सबसे ज्यादा अफीम होती है और गांजा कहां पर होता है? खंडवा में। प्रदेश की सबसे बड़ी शिवलिंग जो कहां पर है? भोजपुर। ये पूरे विश्व की सबसे बड़ी शिवलिंग है भोजपुर, ठीक है। राजा भोज, परमार वंश के राजा भोज ने इसको बनवाया था। प्रदेश का सबसे ज्यादा गेहूं उत्पादक जिला कौन सा है? गेहूं उत्पादक जिला है मालवा क्षेत्र। दोस्तों मालवा क्षेत्र में सबसे ज्यादा क्या होती है? गेहूं होते हैं। सर्वाधिक प्रसारित होने वाला समाचार पत्र कौन सा है? दैनिक भास्कर। पूरे मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा पढ़े जाने वाला, प्रकाशित होने वाला जो न्यूज़पेपर है उसका नाम है दैनिक भास्कर। ये प्रश्न बनेंगे भाई, इसे आप लोग पढ़ेंगे तो एक नंबर तो आपका पक्का हो ही जाएगा। मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा स्थान कौन सा है? धूपगढ़। धूपगढ़ जो है मध्य प्रदेश के पचमढ़ी में स्थित है। ये मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची जगह है, ऊंची जगह धूपगढ़ है।
मध्य प्रदेश का सबसे नीचा स्थान है नर्मदा सोन घाटी। नर्मदा घाटी, नर्मदा सोन घाटी है सबसे निचला स्थान है। मध्य प्रदेश की सबसे लंबी नदी है 12-13 किलोमीटर जो है नर्मदा नदी। नर्मदा नदी का उद्गम अमरकंटक ज़िले से होता है। अमरकंटक ठीक है, सॉरी, अमरकंटक से होता है अनूपपुर ज़िले से, और इसकी लंबाई कितनी है? 12-13। और मध्य प्रदेश में है दस सतहत्तर किलोमीटर, दस सतहत्तर किलोमीटर मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश का सबसे लंबा पुल कौन सा है भाई? ठीक है, मध्य प्रदेश का सबसे लंबा पुल जो है वो तवा नदी पर बना हुआ है। मध्य प्रदेश से गुजरने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? एन एच फोर्टी सिक्स। ये इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। मध्य प्रदेश का सबसे लंबा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? एन एच फोर्टी सिक्स। चलिए आगे बढ़ेंगे, वन लाइन फैक्ट है, इन्हें पढ़ते जाइए और याद करते जाइए। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा गुरुद्वारा कहां पर है? बंदी छोड़ गुरुद्वारा। बंदी छोड़ गुरुद्वारा कहां पर है? ग्वालियर के किले में स्थित है। ठीक है, सिक्कों के गुरु को यहां पर बंदी बना के रखा गया था। ये सबसे बड़ा गुरुद्वारा है मध्य प्रदेश का, जिसका नाम है बंदी छोड़। बंदी छोड़। सबसे बड़ा भौतिक विभाग मालवा का पठार। अगर हम भौतिक देखें तो मालवा का पठार एरिया वाइज सबसे ज्यादा है। सबसे छोटा भौतिक विभाग कौन सा? बघेलखंड का पठार। सबसे बड़ा कोयला भंडार कहां पे मिलेंगे? सोहागपुर में मिलेंगे, ध्यान रखिएगा भाई, सोहागपुर। मोटी परत कहां मिलेगी? सिंगरौली में। और सबसे ज्यादा कोयला भंडार कहां पे मिलेंगे? सोहागपुर। सबसे छोटा कोयला क्षेत्र कौन सा है? उमरिया। उमरिया में सबसे कम आपको कोयला देखने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग। प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय मार्ग कौन सा है? एन एच एक सौ पैंतीस बीबी। N H one thirty five BB जो है प्रदेश का सबसे छोटा राजमार्ग है। प्रदेश का सबसे गर्म स्थान है गंज बासोदा, विदिशा जिले में आता है भाई। विदिशा जिले में गंज बासोदा सबसे गर्म स्थान है। प्रदेश का सबसे ठंडा स्थान है शिवपुरी, ध्यान रखिएगा शिवपुरी मध्य प्रदेश का सबसे ठंडा स्थान है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थल कौन सा है? पचमढ़ी हमने देख लिया था। सबसे न्यूनतम वर्षा वाला कौन सा है? गोहद, जो कहां पर आता है? भिंड में। ठीक है, चलिए और आगे बढ़ेंगे। चलिए, तो इतने सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, यहां से एक नंबर पक्का अगर आपने ध्यान से सुना होगा, क्योंकि आने वाली एग्जाम, जो कल एग्जाम में, इसमें से आप पक्का एक क्वेश्चन जरूर देखेंगे। उम्मीद है आपको चीजें समझने आई होंगी। अगर आप ऐसे ही चाहते हैं कि आपके डेली एक नंबर पक्के हो और ऐसा कोई टॉपिक जो बहुत इंपॉर्टेंट है और जिससे क्वेश्चन बनना है, जो पेपर देके आए, जरूर कमेंट करें, उस टॉपिक पे हम लोग क्लास लेंगे। और कल मैं मंदिर वाली क्लास लेने वाला हूं, कल की क्लास आप लेंगे तो मध्य प्रदेश के जितने भी मंदिर हैं वो वहां से अगर क्वेश्चन बनेगा तो आपसे बन जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much, bye bye, take care.